प्रत्येक व्यक्ति जीवन में तीन महत्वपूर्ण घटनाओं से गुजरता है। पहली है जन्म की घटना, दूसरी है जीवन की घटना और तीसरी है मृत्यु की घटना। जन्म की घटना में कोई चुनाव नहीं हो सकता। कहाँ जन्म होगा, कैसे होगा, पता नहीं। इसलिए जन्म के समय अबोधता है। मृत्यु के समय की स्थिति अजीब है। सबको पता है मृत्यु निश्चित है, किंतु वह कब आएगी, कैसे आएगी, कहाँ आएगी, यह कोई नहीं जानता। इसलिए मृत्यु की घटना में परवशता है। आप चाहो या न चाहो, किंतु घर, परिवार और शरीर को छोड़कर आपको जाना ही पड़ेगा। यह सर्वविदित है, जन्म और मरण के बीच रहे जीवन को जीने में व्यक्ति स्वतंत्र है। जीवन का उपयोग बेस्ट या वेस्ट में किस प्रकार करना चाहते हैं, यह हम पर निर्भर करता है। चाहे बंधनों में बंधे, चाहे बंधनों को तोड़े, मनुष्य की परम स्वतंत्रता है। मनुष्य अपनी स्वतंत्रता का अधिकतम उपयोग भी कर सकता है, किंतु मनुष्य ने अपने को दो प्रकार की बेड़ियों में बांध रखा है, इसीलिए वह शक्ति होते हुए भी उसका प्रयोग नहीं कर पाता। राग और द्वेष की दो बेड़ियों में एक बेड़ी सोने की है और दूसरी लोहे की है। सोने की बेड़ी है राग, जो आकर्षण पैदा करती है, और लोहे की बेड़ी है द्वेष, जो भय पैदा करती है। बेड़ी चाहे सोने की हो या लोहे की, दोनों ही बंधन कारक ही है। दरअसल इस संसार में जीने वाला प्रत्येक मनुष्य किसी के साथ रहता है और कोई उसके भीतर भी रहता है। किसी के संग जुड़ने से जीवन में दो प्रकार के प्रभाव आते हैं। पहला प्रभाव है प्रियता और दूसरा प्रभाव है अप्रियता। हालांकि संबंधों में प्रियता अप्रियता देने का सामर्थ्य नहीं है। सामर्थ्य तो लेने वालों की दृष्टि में और सोच में होता है। कौन प्रिय है और कौन अप्रिय है, यह व्यक्ति की दृष्टि पर निर्भर करता है। राग के कारण मनुष्य प्रिय को अप्रिय और अप्रिय को प्रिय मान लेता है। यह राग और द्वेष का करिश्मा है। संबंध आपको रसपूर्ण लग रहे हैं या नीरस लग रहे हैं, यह आपके नज़रिए पर निर्भर है। इन संबंधों को समझने के लिए तीन शब्दों को जानना होगा। पहला शब्द है संयोग, दूसरा शब्द है सामर्थ्य और तीसरा शब्द है समझ।
संयोग, जीवन की राह पर किसी ऐसे व्यक्ति का अचानक मिल जाना जिसके लिए हम पहले से कुछ भी नहीं जानते थे, ये संयोग पूर्व जन्मों के अधीन है। जिनके साथ इस जन्म में संपर्क है वे पूर्व जन्म में रहे हुए संयोग है। इन संयोगों पर हमारा वश नहीं है, यहाँ बुद्धि का कोई प्रयोजन नहीं है। जो स्वाभाविक रूप से मिल जाए उसका नाम संयोग है। दूसरा है सामर्थ्य। जिनसे संयोग होता है उनसे व्यवहार में लेन देन भी चलता है। कुछ लोग मात्र देने में विश्वास रखते हैं तो कुछ लोग लेने में बड़े निपुण होते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो लेते भी हैं तो देते भी हैं। यही हमारे संबंधों का सामर्थ्य है। इस सामर्थ्य में हमारा पुरुषार्थ, बुद्धि एवं हृदय सभी काम करते हैं। ये सामर्थ्य संबंधों को कुशलतापूर्वक निभाने में बहुत मदद करता है। तीसरा शब्द है समझ। संबंधों की लेन देन रखने की रीति समझ सिखाती है। शुभ लेना है तो शुभ देना भी सीखो, चाहे बदले में अशुभ मिले पर सदा शुभ ही दो। यदि अशुभ देंगे तो जन्म मरण का चक्र बढ़ेगा और कर्मों की फाइल कभी भी नील नहीं हो सकेगी। माना कि कोई भी मनुष्य अकेला नहीं रह सकता, वह परिवार या समाज के बीच रहता है। अतः उसके लिए आवश्यक है प्रत्येक संबंध को समझ और सामर्थ्य के साथ निभाना चाहिए। हालांकि संबंध निभाते हुए जब समझ का अभाव हो जाता है तो राग और द्वेष ऐसे दो तरह के विकृत प्रभाव दृष्टिगोचर होते हैं। यदि संबंधों को राग और द्वेष के दुष्प्रभाव से बचाया जाए तो शुभ के पथ पर चलना आसान हो जाता है। स्मरण रहे, संसार में संबंधों का मूल्य औषधि के समान है। जैसे दवाई रोगी को राहत देती है, ऐसे ही संबंध भी राहत के लिए बनाए जाते हैं ताकि आप अपने मन को हल्का कर सके। ध्यान रहे, औषधि और संबंध में मात्र एक अंतर है। दवाइयों पर पहले से ही एक्सपायरी डेट लिखी होती है, जिसे आप औषधि खरीदते हुए भी पढ़ लेते हैं, किंतु संबंधों में छिपी एक्सपायरी डेट हम नहीं जान पाते। अतः संबंधों के साथ जीने का विवेक जगाना होगा। संबंधों में सामर्थ्य विकसित करना हो तो उसमें निहित स्वार्थ को जांचने के लिए ज्ञानियों ने तीन कसौटियां बताई हैं। पहली कसौटी, जिनसे मेरे संबंध हैं उनकी आंखों में, शब्दों में, व्यवहार में, हृदय में और जिंदगी में मेरा कितना मूल्य है, कितनी कद्र है, ऐसी सूक्ष्म अपेक्षा मौजूद हो तो जानना संबंध में स्वार्थ है। कसौटी नंबर दो, जिनके साथ हमारा संबंध है उनका हम आदर करते हैं और बदले में उनसे आदर पाने की इच्छा रखते हैं। आदर पाने की इच्छा से अगर हम आदर देते हैं तो जानना मुझमें स्वार्थ है। कसौटी नंबर थ्री, जिनके साथ मेरा संबंध है उनसे मेरी अपेक्षाएँ पूर्ण होती हैं, अतः बदले में मुझे भी उनके लिए कुछ करना पड़े तो मैं अवश्य करूँगा। यह सोच भी स्वार्थपरक है। इन सब के साथ यह भी जानना अनिवार्य है, जहाँ राग है वहीं अपेक्षा है, जहाँ राग है वहीं स्वाभिमान को चोट लगती है। महापुरुषों का कथन है, जहाँ रिलेशन है वहाँ रिएक्शन है। जितना घनिष्ठ संबंध उतनी ही तीव्र प्रतिक्रिया होती है। मान लो राह चलते हुए आपको किसी अजनबी का धक्का लग गया, आप गिर गए, चोट भी लगी। उस समय आप थोड़ा ऊँचे स्वर में बोले, आपको तेज गुस्सा भी आया, पर कुछ देर बाद मन शांत हो गया। तत्पश्चात कुछ दिनों में शरीर का घाव भी ठीक हो गया। न वह अजनबी आपका हाल पूछने आया और न आपके मन में उसके प्रति शिकायत या द्वेष का भाव लंबे समय तक चला। ध्यान रहे, यदि यह धक्का आपको अपने किसी मिलने वाले से या पड़ोसी से लगा होता तो सोच पलट जाती, तन का घाव भर जाता, पर मन में सदा के लिए घाव बन जाता। उसमें अपेक्षा रहती है कि उसने मुझे बार-बार नहीं पूछा या सॉरी नहीं बोला। मनोविज्ञान कहता है, आत्मीय संबंधों में किसी कारणवश तनाव हो जाए किंतु वह जल्दी से समाप्त हो जाए तो ऐसे संबंध सुखकारी है। यदि तनाव पलों में समाप्त न होकर घंटों में समाप्त होता है तो वह संबंध सुखकारी भी है और दुखकारी भी है। यदि महीनों लगे तो वे संबंध दुखकारी होते हैं। कभी-कभार संबंधों में मनमुटाव जब लंबा चलता है तो ता जिंदगी सुधर नहीं पाता, सरसता समाप्त हो जाती है। ऐसी स्थिति में चिंतन जगाना, जो संबंध जिन संयोगों के आधार पर बने हैं उसमें मेरी अपेक्षाएँ ज़्यादा है। शायद हम अपनी योग्यता और सामर्थ्य से अधिक चाह रहे हैं। मेरी लेन देन की फाइल में बहुत ज़्यादा देना लिखा है, इसलिए मैं देकर ऋण से मुक्त हो जाऊँ। ज्ञानी कहते हैं, इंसान इस दुनिया में जितने संबंध बनाता है उसमें से शायद एक प्रतिशत जितने संबंध ही प्रेम के हैं, शेष सारे संबंध राग के हुए।
जो स्वार्थ का आधार लिए हुए पलते हैं। सच्चाई तो यह है कि जिन संबंधों का, रिश्तों का हम पोषण करते हैं, उनके साथ यदि समझ नहीं है तो वे संबंध आत्मा को बोझिल बनाएँगे। इससे हमारा कल्याण नहीं होगा। जब सही समझ के अभाव में आत्मीय संबंधों में मन आहत होता है, तब व्यक्ति टूट जाता है। उस शख्स के प्रति नफरत एवं संसार के प्रति वैराग्य भाव भर जाता है। सावधान, आपका राग द्वेष में बदले, उससे पहले उसे वैराग्य में बदलने का राइट पुरुषार्थ जगा लेना। हम्म। सावधान, आपका राग द्वेष में बदले, उससे पहले उसे वैराग्य में बदलने का राइट पुरुषार्थ जगा लेना होगा। और द्वेष दोनों ही मारक है, विषाक्त है, घातक भी है। राग चिकना है तो द्वेष रूखा है। राग चूहे की भांति ठंडी फूंक मारकर धीरे धीरे काटता है तो द्वेष सर्प की तरह फुंकार मारकर काटता है। सर्प काट ले तो इंसान तत्काल मर जाता है। ऐसे ही द्वेष का जहर भीतर में आते ही अवनति प्रारंभ हो जाती है। इष्ट नहीं, प्रिय नहीं, अनुकूल नहीं, मन को भाता नहीं, उसे देखकर डिसलाइकिंग की संवेदना उठनी प्रारंभ हो जाती है और उसी कारण संबंधों की मधुरता और मोहकता कम हो जाती है। प्राय लोग इस बात को स्वीकार नहीं करते कि उनके भीतर किसी के प्रति द्वेष है, क्योंकि उनका कहना है हमारा झगड़ा अगर हो भी गया या गुस्से में विवाद भी हो गया तो हम उसे स्टोर करके नहीं रखते, तत्काल समाप्त कर देते हैं, संग्रह नहीं करते, हमारे अंदर कुछ भी शेष नहीं रहता। ज्ञानी कहते हैं ऐसा नहीं हो सकता। अगर हम किसी को नापसंद करते हैं, तिरस्कार करते हैं, दोबारा से उस पर गुस्सा करते हैं, इसका मतलब द्वेष की चिंगारी कहीं छिपी हुई है। इसलिए न चाहते हुए भी हम भभक उठते हैं। द्वेष की चिंगारी निमित्त का पेट्रोल पाकर भड़कती है। संबंधों की गाड़ी अब टॉप गियर में न चलकर रिवर्स गियर में चल पड़ती है। ध्यान रहे, सभ्यता की राख में दबे अंगारे तब अपना प्रभाव जाहिर करते हैं जब किसी व्यक्ति के सोच विचार, रहन सहन, चाल ढाल या भाव भाषा की फ्रीक्वेंसी हमसे मैच नहीं होती। Hardly ten to twenty hardly ten to twenty percent match होती है। फलतः डिसलाइकिंग और सफोकेशन शुरू हो जाती है। तब रिएक्शन के लेवल पार होने लगते हैं।
कहते हैं, जब अहंकार अपना सीरा उठाता है तब संबंधों में द्वेष, तिरस्कार, घृणा की गांठें पड़नी शुरू हो जाती हैं। आज हर तरह के संबंध में, में स्थितियां बड़ी सीरियस हैं। हमारे भीतर द्वेष है या नहीं, इसका निरीक्षण करने के लिए कुछ थर्मामीटर बताए गए हैं। सबसे पहला लक्षण है, जब किसी के गुण दिखने बंद हो जाए तो जानना द्वेष को जगह मिल गई है। मन जब दूसरों की विशेषता देखने से जी चुराने लगे या किसी की अच्छाइयाँ देखकर मन उदासीन हो जाए तो समझना द्वेष का प्रवेश किसी गुप्त दरवाजे से हो गया है या तिरस्कार की लहर भीतर समा गई है। यदि पहली लहर पर कदम रुक जाए तो द्वेष सघन नहीं होता, लेकिन हम ऐसा नहीं कर पाते। द्वेष सेकंड स्टेज पर तब आ जाता है जब अंदर से अमुक व्यक्ति के लिए रोष आने लगे। इससे स्पष्ट है, गुस्से का जन्म भी द्वेष के कारण होता है। क्रोध करना समाप्त हो जाता है पर द्वेष समाप्त नहीं होता। अंदर में जब रोष आता है तो जानना द्वेष वृत्ति का पलड़ा भारी हो जाता है। फिर द्वेष का तीसरा चरण जब उभरता है तो उस व्यक्ति की प्रशंसा हमें नहीं सुहाती। प्रशंसा सुनते ही भीतर में रहे द्वेष के कारण भाव भंगिमा बदल जाती है या हम मौन हो जाते हैं अथवा प्रतिक्रिया में उसके विपरीत कुछ बोल भी देते हैं। महाभारत में ऐसा ही कुछ अर्जुन के जीवन में भी हुआ। अर्जुन और कर्ण की तुलना में कर्ण की विशेषताओं का पलड़ा भारी था। कर्ण धनुर्विद्या में धनुर्विद्या में अत्यंत कुशल था और अनेक आंतरिक गुणों का भी धनी था, पर अर्जुन के मन में कर्ण के लिए द्वेष है। कर्ण धनुर्विद्या में अत्यंत कुशल था और अनेक आंतरिक गुणों का भी धनी था, पर अर्जुन के मन में कर्ण के लिए तिरस्कार भाव थे। एक बार श्री कृष्ण ने अनायास ही अर्जुन के सामने कर्ण की प्रशंसा की तो अर्जुन के भीतर रही द्वेष की चिंगारी सहसा वचनों के माध्यम से बाहर निकली। उसने तुरंत कहा, मैं भी तो उदार हूँ, आप किस कारण कर्ण की उदारता का बखान कर रहे हैं? लगता है आपके आंख पर पट्टी है जो आपको मेरी उदारता नहीं दिखती, तभी तो आपने मेरे गुणों की कभी प्रशंसा नहीं की। यह सुनकर श्री कृष्ण सिर्फ मुस्कुराए और बात आई गई हो गई। कुछ दिनों बाद अर्जुन के पास एक ब्राह्मण आया। उसने निवेदन किया, मेरी पत्नी।
आज मृत्यु हुई है। उसकी अंतिम इच्छा थी कि मेरी देह का अग्नि संस्कार चंदन की लकड़ियों से किया जाए। अतः मैं आपके द्वार पर चंदन की लकड़ियाँ मांगने आया हूँ। को चंदन की लकड़ियाँ लाने का आदेश दिया, परंतु सेवक खाली हाथ लौट आए। उन्हें बहुत ढूँढने पर भी चंदन की लकड़ियाँ नहीं मिल सकी। अर्जुन ने अपनी असमर्थता बताते हुए कहा, विप्र, सोना, चांदी आदि जो कुछ तुम मांगोगे मैं देने को तैयार हूँ। ब्राह्मण वहाँ से निराश लौटा। उसे सिर्फ़ चंदन की लकड़ियाँ चाहिए थी। ब्राह्मण कर्ण के द्वार पर जब याचना करने गया तो कर्ण को भी सेवक ने वही जवाब दिया। तत्पश्चात कर्ण ने सेवक को आदेश दिया, राजमहल के दरवाजे और खिड़कियाँ जो चंदन से बनी हुई है उन्हें उतारो और जितना चंदन ब्राह्मण को चाहिए उन्हें शीघ्र दो। कर्ण की ऐसी अनुपम उदारता से ब्राह्मण बड़ा प्रसन्न हुआ और उसने पत्नी की अंतिम इच्छा को पूर्ण किया। जब घटनाक्रम श्री कृष्ण को पता लगा तो जब घटनाक्रम जब घटनाक्रम श्री कृष्ण को पता लगा तो उन्होंने अर्जुन को कहा, तुम्हारे महल की खिड़कियाँ दरवाजे पे तो चंदन के थे, तुम्हें देने का ख्याल क्यों नहीं आया? कर्ण का उदार भाव बड़ा उत्कृष्ट है। द्वेष का चौथा लक्षण जब प्रकट होता है तब किसी के बुराई हम उसके पीठ पीछे करते हैं। निंदा भी द्वेष का ही एक रूप है। याद रखना सांप का जहर,
याद रखना।
याद रखना सांप का जहर दूसरों के लिए, हाँ?
जहर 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 नहीं।
जहर है ये? जय के नीचे डॉट है।
हाँ जी।
याद रखना सांप का जहर दूसरों के लिए और घृणा का जहर स्वयं के लिए खतरनाक है। सर्प का विष स्वयं सर्प को नुकसान नहीं पहुंचाता, परंतु द्वेष का विष दोहरा नुकसानदायी है। स्वयं के साथ वह दूसरों को भी नुकसान पहुंचाता है। भगवान महावीर कहते हैं, द्वेष भावना को हम मैत्री की विराटता से मिटा सकते हैं। आज हमने मैत्री शब्द को अत्यंत सामान्य स्तर पर ला दिया है। एक है थाली मैत्री, जिनके साथ मिल बैठकर हम भोजन करते हैं और मान लेते हैं कि इनके साथ हमारी बहुत मैत्री है। दूसरी है ताली मैत्री, अर्थात मिलने पर हम उसकी प्रशंसा करते हैं, वाहवाही में ताली भी बजाते हैं, प्रसन्न होते हैं, यह है ताली मैत्री। तीसरी है प्याली मैत्री, जो इन तीनों मैत्री से भिन्न है, इसे समझने के लिए शब्द नहीं चाहिए। चौथी है मंगल मैत्री, जो इन तीनों से उत्कृष्ट है। सभी जीव मेरे मित्र हैं, कोई मेरा शत्रु नहीं। सभी का मंगल हो, सबका कल्याण हो, इसके लिए सभी जीवों को एनओसी देने होगी।
यानी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, मुझे किसी से विरोध नहीं है। यह सत्य है, यहाँ प्रत्येक आत्मा स्वतंत्र है। सबकी जीवन शैली, विचार शैली और कार्य प्रणाली अलग अलग है। किसी भी जीव से मुझे कोई परेशानी नहीं। ऐसी एनओसी जब भीतर से प्रकट होगी तो सुख का गारंटी कार्ड पाना भी आसान हो जाएगा। शेप में, मैत्री के क्षणों में हमें सबकी सुख और हित की चिंता हो। सिर्फ मुझे ही सुख मिले ऐसा नहीं, सबको सुख मिले। दुख सिर्फ मेरा ही नहीं, सबका टले। ऐसा अभ्यास आज से प्रारंभ कर दो और आपका सुख अनंत होना प्रारंभ हो जाएगा।